Welcome to PriSha Law Tutorial. Hello learners, कैसे हैं आप? I hope आप अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। अब आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं जून में, सो, उसके लिए मैंने ये lecture series तैयार की है जो कि 2nd sem के लिए है, जो कि अपडेटेड जो syllabus है उसके अकॉर्डिंग है। हमारा जो टॉपिक है वो है East India Company and early settlement in Surat, Madras and Bombay. तो इन स्लाइड्स में जो भी आपका मटेरियल होगा वो थोड़ा लेंदी होगा क्योंकि legal history में बहुत ज़्यादा लेंदी मटेरियल है। सो उसी के अकॉर्डिंग मैंने इसको टॉपिक वाइज डिस्कस किया है। सो स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले टॉपिक से, east India Company. तो फर्स्ट हम बात करते हैं east India Company की, जो कि east India Company 1600 में आई थी और जो east India Company को जो थर्टी फर्स्ट दिसंबर 600 को जो क्वीन एलिजाबेथ है उनके द्वारा ये दिए गए थे कि चार्टर के तहत इंग्लैंड में इसे शामिल किया गया था east India Company को। और कंपनी के पास एग्जीक्यूटिव ट्रेडिंग राइट्स थे जो कि वो अपना ट्रेडिंग करना चाहती थी इंडिया में, अफ्रीका और अमेरिका सहित एशिया में, जिसमें कि वो ट्रेडिंग जो बिज़नेस है उसका राइट उसे दिया जाए, इसके लिए वो लाइसेंस लेती थी। तो विदाउट लाइसेंस उसके east India Company के वो अपना वर्क नहीं कर सकती थी। इसीलिए फर्स्ट जो चार्टर जब इसमें आया था इंडिया में 1600 में, तो वो मुग़लों के पास आया था। उसके बाद यहाँ पर वो जो प्रस्ताव लेकर आए थे, मतलब कह सकते हैं चार्टर जो लाए थे, वो था आपका 14 इयर्स के लिए दिया गया था। और अगर 14 इयर्स तक वो अच्छे से अपना यहाँ पे ट्रेडिंग राइट्स या जो भी अपना बिजनेस है उसको स्टैब्लिश कर पाए, तो अगले 15 इयर्स के लिए वो तभी रिन्यू किया जा सकता है जब इससे जो क्राउन और उनके जो लोग हैं उनका यहाँ पर उन पे कोई गलत प्रभाव नहीं पड़े, मतलब गलत तरीके से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर वो स्मूथली यहाँ इंडिया में काम कर पाए तो इस हिसाब से वो अगले 15 साल के लिए भी रिन्यू कर, कर सकते थे east India Company के राइट्स को। east India Company का जो मैनेज था वो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा किया जाता था और जो कंपनी के मेंबर थे उनकी जो जनरल मीटिंग होती थी जहाँ, उसे हम कोर्ट कहते थे। पहले जो था, जो कंपनी थी east India Company, उसके मेंबर जो जनरल मीटिंग करते थे उसको कोर्ट कहा जाता था। जो कंपनी के जो भी मैटर्स थे उनकी देखभाल करना, उसे मैनेज करने के लिए वो एनुअली, एनुअली, क्या करते थे, इलेक्टेड, इलेक्शन करते थे और उस इलेक्शन में वो गवर्नर और 24 डायरेक्टर्स को उसमें चुना जाता, डायरेक्टर्स को चुना जाता था। उस जिसमें उसको इलेक्टेड किया जाता था उसे वो कोर्ट कहते थे, जहाँ पे जनरल मीटिंग होती थी, जिससे कि वो अपना जो कंपनी अफेयर्स है उसको मैनेज कर सकें और जो भी सेटलमेंट है कंपनी से रिलेटेड जो भी वर्क है उसको वो, जो भी इश्यूज़ हैं उसे सेटल कर सकें। इन अर्ली डेज़ जो east India Company की जो भी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस था वो हाई ऑर्डर में नहीं था, मतलब कि जो यहाँ पे सेपरेशन नहीं था एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में कोई सेपरेशन नहीं था। जो जुडिशरी का जो कंट्रोल था वो एग्जीक्यूटिव के पास था। मतलब ये कह सकते हैं इसमें कि एक कंपनी थी, कंपनी में क्या था, गवर्नर थे, 24 डायरेक्टर थे और वो क्या करते थे, जो भी कंपनी से रिलेटेड जो भी डिस्प्यूट थी उसको वो सॉल्व करते थे। और एक ऐसी जगह उन्होंने बना रखी थी जहाँ पे वो जनरल मीटिंग करते थे, उसको कोर्ट कहा जाता था और उसके लिए भी जो है इलेक्टेड किए जाते थे एक गवर्नर और चौबीस डायरेक्टर्स, ठीक है। और जिसके अंदर जितनी जो भी पावर थी वो एग्जीक्यूटिव की पावर हायर थी, जुडिशरी की कोई पावर नहीं थी और जो जुडिशरी काम करता था वो under the control of executive करता था। जो जज था उसमें कोई लॉ एक्सपर्ट जजेस नहीं रखे जाते थे, वो सिर्फ एक जो कंपनी अफेयर्स को चला सके उसी तरीके से उसके डिस्प्यूट्स, जो भी कंपनी के डिस्प्यूट्स है उनके द्वारा सॉल्व किए जाते थे। की वजह से जो कंपनी है वो क्या करती थी, लेसर इम्पोर्टेंस वो देती थी जुडिशियल इंडिपेंडेंस फेयर जस्टिस के लिए और रूल ऑफ लॉ। मतलब वहाँ पे जो भी जजेस थे उनको रूल ऑफ लॉ और फेयर जस्टिस का कोई इंडिपेंडेंस नहीं था। नेक्स्ट आता है charter 1661। इस पीरियड में क्या था, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, कोर्ट और जुडिशियल इंस्टीट्यूशन के डेवलपमेंट के लिए इस चार्टर को लाया गया। इस चार्टर में मतलब 1661 चार्टर में क्या था, ये 3 अप्रैल 1661 में चार्ल्स सेकंड जो थे उनके द्वारा ये चार्टर को जारी किया गया था, जिससे कि इंडिया में लॉ का इम्पोर्टेंस बढ़ सके, मतलब स्पेशल सिग्निफिकेंस दिया जाए इन इंडियन legal history में, मतलब लॉ को इम्पोर्टेंस दी जाए। इस चार्टर के द्वारा जो कंपनी थी उसके पास ये पावर थी कि वो अपॉइंट करता था गवर्नर और काउंसिल अपनी फैक्ट्री के लिए, और उसके पास और भी अदर पावर थी इन इस एडिशन में और भी अदर पावर थी गवर्नर और काउंसिल के पास अपनी फैक्ट्रीज़ को लेकर। इस चार्टर ने ये ऑथराइज़ किया था गवर्नर और काउंसिल ऑफ इंग्लिश मैन को कि वो सेटलमेंट कर सकें कंपनी के डिस्प्यूट्स को, मतलब कंपनी के जो सेटलमेंट है, जो कंपनी से रिलेटेड जो भी अफेयर्स है या फिर जो भी वर्क हैं, वर्क वर्क है वो उसका सेटलमेंट कर सकें। जो गवर्नर और काउंसिल है वो उसके पास पावर ये थी कि जो भी उनकी फैक्ट्री थी, मतलब जिसे बोलते हैं कारखाना, मतलब एक जगह कोई फैक्ट्री थी उससे रिलेटेड जो भी डिस्प्यूट था वो सुन सकती थी, डिसाइड कर सकती थी, ऑल टाइप ऑफ सिविल और क्रिमिनल केसेस भी, जिसके अंदर कैपिटल ऑफेंस भी इंक्लूड होता था, और किसी भी तरीके के पनिशमेंट्स वो दे सकती थी इंक्लूडिंग डेथ सेंटेंस। तो कुल मिला के हम ये कह सकते हैं 1600 में क्या था, 1600 चार्टर में सिर्फ वो एक कंपनी आई थी जिससे कि वो यहाँ पे एक कह सकते हैं स्टार्टिंग एक ट्रेडिंग कंपनी से करी थी, और धीरे धीरे उन्होंने क्या काम करा, जो भी जैसे कोर्ट वर्ड यूज़ किया उन्होंने, और जो कि जनरल मीटिंग के लिए, तो उन्होंने फिर धीरे धीरे जब यहाँ पे ब्रिटिशर्स का का जो कब्ज़ा शुरू हुआ धीरे धीरे, तो उन्होंने क्या काम करा, उस चीज़ को executive power, legislative power, judiciary power, इन तीनों ऑर्गन्स में डिवाइड करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले क्या था, एग्जीक्यूटिव पावर, जो भी जो जो भी वहाँ पे वर्क करते थे, जैसे गवर्नर या उनके काउंसिल्स थे, उनके पास पावर सबसे ज़्यादा थी। और धीरे धीरे करके उन्होंने क्या काम करा, जजेस का भी काम शुरू किया, मतलब जजेस जुडिशरी पावर भी उनके हाथ में आ गई, और जो कि जिसमें वर्क सबसे ज़्यादा जो उसमें पावर थी एग्जीक्यूटिव के कंट्रोल में थी। और फिर उन्होंने जुडिशियल मतलब जो जुडिशरी पावर में जो भी क्रिमिनल केसेस थे या सिविल केसेस थे उनको भी लेना शुरू कर दिया और साथ में जो कैपिटल ऑफेंसेस थे उनको भी इंक्लूड करना शुरू करा और इसके अंदर पनिशमेंट्स जो हैं, जितने भी काइंड्स ऑफ पनिशमेंट हैं वो भी, और साथ में डेथ सेंटेंसेस देने भी शुरू कर दिए। 1661 के चार्टर में इस चीज़ को रखा गया। उसके बाद आता है जो charter 1661 है, इसमें क्या-क्या चीज़ ऑथराइज थी या हम कह सकते हैं इसमें क्या-क्या इसके फीचर्स थे। तो इसमें क्या था, ऑथराइज किया गया कंपनी को कि वो किसी भी केसेस जो भी जो भी उनके लोग हैं, है ना, जो भी उनके अंदर काम करते हैं कंपनी के अंदर, उनके लिए वो ट्रायल चला सकती है या पनिश कर सकती है सभी पर्सन्स को, इंक्लूडिंग इंडियंस। इंडियंस भी उसमें इंक्लूड थे। और दूसरा उन्होंने इंट्रोडक्शन किया था और अप्लाई किया था इंग्लिश लॉ इंडिया में। जैसे लॉ ऑफ टॉर्ट्स है तो वो क्या है, वो एक इंग्लिश लॉ है, तो इसी तरीके से वो धीरे धीरे करके वहाँ के लॉज जो है वो अप्लाई कर रहे थे इंडिया में। देन जुडिशियल पावर जो थी एग्जीक्यूटिव के पास थी, जिसमें गवर्नर और काउंसिल्स जो थे वो वर्क करते थे। आज का जो वीडियो है उसमें मैंने आपका charter 600 और 1661, इसके अंदर चार्टर बहुत सारे हैं बट वही चार्टर पढ़ाए जाएंगे जो कि आपके इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के हिसाब से। बहुत लेंदी मटेरियल है इसलिए शॉर्ट शॉर्ट में करके मैं इसके वीडियोस आपको प्रोवाइड करूँगी। सो आगे की वीडियोस के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। सो तब तक के लिए thank you for watching my videos. For more videos watch, study, like and subscribe my channel.